The dark side of digital marketing. आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ यार digital marketing के कुछ ऐसे ट्रूथ, ऐसी एक साइड जिसके बारे में शायद ही आपको कोई भी इंटरनेट पे बताएगा, वो आपके साथ शेयर करेगा। क्योंकि बहुत सारे जिनके आप कोर्सेज परचेज करते हो, जिनको आप ऑनलाइन फॉलो करते हो, वो आपके साथ यार ये सीक्रेट्स या फिर ये जो एक दूसरी साइड है digital marketing में, ये शायद नहीं शेयर नहीं शायद शेयर करेंगे, क्योंकि उनको लगता है कि शायद ऐसा लगता होगा उनको कि अगर वो चीज़ें आपसे बताएंगे, आपसे शेयर करेंगे तो कोर्सेज उनके नहीं बिकेंगे। बट जैसे कि इस चैनल पे मैं आप लोगों को digital marketing के बारे में सब कुछ बताता हूँ, मैं सारी चीज़ें शेयर करता हूँ, मैं आपको बताता हूँ क्लाइंट कितने हैं, पोटेंशियल कितना है इस मार्केट में। बट इसकी एक दूसरी साइड भी है, कुछ ऐसी साइड जो शायद ना आ, हम लोग रेगुलर फेस करते हैं और मुझको ऐसे पर्सनली लगता है कि इसमें ये चैलेंज है और अभी हमेशा रहेगा। खास करके ये वीडियो जितने भी लोग देख रहे हैं, खास करके बिगिनर्स जो अभी इंडियन क्लाइंट्स के साथ काम कर रहे हैं, वो इंडिया में काम कर रहे हैं, कुछ भी छोटे क्लाइंट के साथ, बड़े क्लाइंट के साथ, ठीक है। तो पहली बात तो मेरी जितनी भी वीडियोस हैं ये किसी प्रोफेशनल के लिए जो बहुत ही जिसका एक्सपीरियंस है उसके लिए नहीं है। मेरी सारी वीडियोस इस चैनल पे मैं जो भी शेयर कर रहा हूँ ये सब बिगिनर्स के लिए है, आ, उनके लिए जो अभी स्टार्ट कर रहे हैं, उनको कोई क्लैरिटी नहीं है और वही क्लैरिटी चाहते हैं लाइफ में अपने, या फिर digital marketing में क्लैरिटी चाहते हैं कि आखिर कहाँ से मुझे स्टार्ट करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। जो भी मेरे तरफ से हो सकता है कि मेरा जो एक्सपीरियंस है पास तीन से चार साल पाँच साल का जो मेरा एक्सपीरियंस है, मैं वो आपके साथ शेयर कर सकूं, ठीक है। तो जब बात आती है यहाँ शेयर करने की, तो मैं आपको सब कुछ शेयर करना चाहता हूँ। इनफैक्ट जो एक ऐसी साइट्स, ऐसी चीज़ें जो जिसको आप चैलेंज कह सकते हो, ठीक है, कि इसको अगर मैं एक अच्छा नाम दूँ, ठीक है, अगर इसको मैं डार्क साइड या फिर ऐसा कुछ ट्रुथ, ऐसा कुछ आपको ना बताऊं कि जो काफ़ी सुनने में थोड़ा सा वैसा लगे कि आपको लगे कि यार ये गलत चीज़ है क्या, मतलब, या फिर ये ऐसा नहीं होना चाहिए, या फिर बिज़नेस में अगर ऐसा हो रहा है तो क्या प्रॉफिटेबल होगा या नहीं। तो मैं आपको एक सही चीज़ बताना चाहूँगा कि इसको आप चैलेंज समझ सकते हो कि digital marketing में ये चैलेंजेस हैं और अभी आने वाले टाइम में रहेंगे रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आज हम बात करने वाले हैं तीन चैलेंजेस की जो मेजरली सब हर कोई फेस करता है, खास करके इंडिया में अगर आप काम कर रहे हो तो पक्का फेस करोगे सारी चीज़ें, ठीक है। तो बात करते हैं हम पहले चैलेंज की। सबसे पहली चैलेंज, यहाँ पे जो क्लाइंट है वो आपकी सर्विसेज को समझता नहीं है। मतलब इंडिया में अगर आप अपनी सर्विसेज को डिलीवर कर रहे हो तो वो पहली चीज़ तो उसको खुद नहीं पता है उसको चाहिए क्या, ठीक है, उसको खुद नहीं क्लियर होता है। ज़्यादातर इंडिया में बिजनेसेस को क्या पता होता है, उनको इतना क्लियर होता है कि उनको बस सेल्स चाहिए। उनको आप कहीं भी बात करोगे तो उनका सीधा सा फंडा आता है, भाई मेरा धंधा बढ़ना चाहिए, मेरा बिजनेस बढ़ना चाहिए, ठीक है। बट digital marketing में ऐसा नहीं है यार, ऐसा नहीं कि आप Ads रन करोगे, Ads चलाओगे, सोशल मीडिया मार्केटिंग करोगे और दूसरे दिन से बिजनेस एकदम आने लगेगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। क्योंकि हर मार्केटिंग में सारी चीज़ में बहुत सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं, बहुत सारी चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं, जैसे कि एड बजट, उसका टाइम, खास करके उसका प्रोडक्ट, कि सामने वाला का प्रोडक्ट ही क्या है। ऐसे मैंने बहुत सारे क्लाइंट्स के साथ काम किया जिनके प्रोडक्ट में ही दम नहीं था यार, तो कैसे वो बिकेगा मार्केट में, ठीक है। बहुत ज़्यादा पुश करके उसको एक दो बार बेच भी दिया तो बट वो ज़्यादा नहीं बिकता है, ठीक है। तो पहला ये चीज़ चैलेंज है यहाँ पे इंडिया में ये आता है कि जो सामने वाले क्लाइंट होते हैं ना, उनको समझ में नहीं आती आप क्या सर्विसेज सेल कर रहे हो। खास जैसे कि आपने बोला एसईओ, ठीक है, आप उनको एसईओ देना चाह रहे हो, तो अभी उनको नहीं पता एक्चुअल में एसईओ का मतलब क्या है, एसईओ काम कैसे करता है, एसईओ से क्या बेनिफिट है, कितना टाइम लगता है, ये सारी चीज़ें उनको आइडिया नहीं होती है, आइडिया नहीं होता है, ठीक है। दूसरी चीज़ बात करते हैं यहाँ पे, एक तो उनको ये नहीं पता है कि वो आपसे जो सर्विसेज ले रहे हैं उसका क्या है। सेकेंड चीज़ ये है कि इसमें जो टाइम लगता है, ठीक है, अभी digital marketing है ना, मैं किसी भी क्लाइंट के साथ काम करता हूँ, मैं उसको क्लियर बता देता हूँ कि भाई आप जो भी बजट के साथ स्टार्ट कर रहे हो, ये मैटर नहीं करता है कि आप कितने कम बजट के साथ स्टार्ट कर रहे हो, कितना ज़्यादा बजट लगा रहे हो, ये मैटर करता है कितने टाइम के लिए कर रहे हो, ठीक है। तो मैं क्लाइंट को पहले ही क्लियर कर देता हूँ अब कि अगर आप स्टार्ट कर रहे हो तो मिनिमम आपको थ्री मंथ्स का टाइम देना पड़ेगा, तीन महीने का टाइम आपको मिनिमम देना पड़ेगा। और अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि तीन महीने से कम टाइम में अगर आप कर रहे हो और आपको रिजल्ट्स आ जाएँ तो यार ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैं उसको ना पहले क्लियर कर देता हूँ कि भाई नाइन्टी डेज़ का टाइम आपको देना पड़ेगा। अगर मैं कोई भी स्ट्रेटजी आपके लिए डिज़ाइन कर रहा हूँ, कुछ भी आपके लिए बना रहा हूँ, खास करके एड्स भी अगर मैं आपके लिए रन कर रहा हूँ तो नाइन्टी डेज़ का टाइम लगेगा। उसको भी मैं प्रॉपर एक्सप्लेन कर देता हूँ कि नाइन्टी डेज़ का टाइम क्यों। जैसे फॉर एग्जांपल किसी के लिए मैं लीड जनरेट करता हूँ, ठीक है। अब लीड जनरेशन में क्या होता है कि सिंपल सा ऐसा है कि मान के चलो दस लीड आती हैं तो उसमें से दो क्लाइंट्स कन्वर्ट होते हैं। ये एक सिंपल सा uh, एक लॉ ऑफ एवरेज कह सकते हो कि इस हिसाब से सारी चीज़ें काम करती हैं। बट ऐसा नहीं है, मान के चलो उसको आ, मैं एक महीने में सिर्फ बीस लीड आई, एक एग्जांपल लेते हैं कि एक महीने में उसको सिर्फ बीस लीड आती हैं, ठीक है, अगले तीन महीने में उसको सिक्सटी लीड्स आएंगी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि वो उसमें से पहले मैंने जो बीस आए वो सारे प्रोडक्ट खरीद लेंगे, दूसरे महीने में बीस खरीद लेंगे, ऐसा नहीं होगा। पहले मैंने दो तीन खरीदेंगे, नेक्स्ट मंथ में दो चार खरीदेंगे, बट बाकी बैक आपके जो फनल के बैक एंड में लोग बचते जा रहे हैं, ठीक है। ऐसा नहीं वो प्रोडक्ट कभी परचेज नहीं करेंगे, वो भी करेंगे जब उनकी अर्जेंसी आएगी, उनका टाइम आएगा, या फिर उनको ऐसा लगेगा कि अब उनको नीड है। तो बहुत बार ऐसा केस होता है यार, बहुत सारे क्लाइंट हैं जिनके ना जो पहले महीने में लीड जनरेशन के थ्रू क्लाइंट्स आते हैं वो तीन महीने चार महीने बाद प्रोडक्ट परचेज करते हैं। तो हम लोगों ने ये देखा है, चार्ट में देखा है, प्रॉपर डेटा है हमारे पास कि कोई भी जब क्लाइंट आता है फर्स्ट मंथ लीड जनरेट होती है तो तीन महीने चार महीने बाद ना एक्सपोनेंशियल रिजल्ट आता है। मतलब क्या होता है कि तीन चार महीने बाद वो क्लाइंट तो कन्वर्ट होते ही जो न्यू आ रहे हैं, और जो बैक ऑन बैक।
के फनल में जो बहुत सारे लोग हैं वो भी कन्वर्ट होने लगते हैं। तो ये चीज़ ना हम क्लाइंट को बताते हैं कि इसलिए आपको तीन महीने चार महीने का वक्त लगता है, क्योंकि जो आपके फनल में बाकी लोग आते जा रहे हैं वो भी कन्वर्ट होते हैं, तो इसलिए टाइम लगेगा। ऐसा नहीं होगा कि कुछ भी करो। दूसरी चीज़ एसईओ करते हैं तो भाई क्लियर बताते हैं। पहली बात तो एसईओ को ऑडिट करने के बाद मैं आपको क्लियर बताता हूँ कि कितना टाइम लगेगा, छः महीने का, सात महीने का, और लिख के देते हैं प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन। ध्यान रखना कि अगर काम कर रहे हो इंडियन क्लाइंट के साथ प्रॉपर एक एक चीज़ें डॉक्यूमेंटेशन करके दो, नहीं भाई आपको जान खा जाएगा, ठीक है। दूसरी चीज़ एड्स का मैंने बता दिया आपको क्या सीन है एड्स का। उनको आप ये भी बता सकते हो कि पहली बात तो ये जितने भी एड अकाउंट होते हैं, फेसबुक, गूगल, किसी का भी पकड़ लो, ये खास करके मैं बहुत ही डीप में तो नहीं जानता हूँ इनके बारे में, मशीन लर्निंग ये सब चीज़ें, बट मोटा मोटा मुझे पता है कि ये सारे मशीन लर्निंग, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इन सारे एल्गोरिदम्स पे काम करते हैं। तो खास करके जब किसी भी एड अकाउंट में जब डेटा आता है, क्लिक्स आते हैं, ठीक है, तभी वो एड अकाउंट और बेटर परफॉर्म करता है, ठीक है। एज पर गूगल एड्स, अगर आपको मैक्सिमाइज कन्वर्जन्स यूज़ करना है तो गूगल एड्स भी कहता है कि जब आपके अकाउंट में पंद्रह कन्वर्जन्स रिकॉर्ड हो जाएं तब आप मैक्सिमाइज कन्वर्जन यूज़ करिए। वो क्यों कहता है पंद्रह कन्वर्जन? क्योंकि उसको पता चल जाता है ना यार कि पंद्रह लोग ये कन्वर्ट हो गए हैं, आगे के कौन से लोगों को कन्वर्ट करना है, ये गूगल एड्स के एल्गोरिदम को पता चल चुका है। अगर पंद्रह ये कन्वर्ट हो गए हैं तो उसको पता है कि भाई ऐसे ही पंद्रह मुझे और कन्वर्ट करने हैं, ठीक है। तो गूगल एड्स में भी ऐसी स्ट्रेटजीज हैं। वो भी कहता है कि जब डेटा आएगा, मैक्सिमाइज क्लिक क्यों यूज़ किया जाता है, इसलिए कि यूज़ किया जाता है कि ज़्यादा से ज़्यादा historic data, past data create हो, उसके बेस पे एल्गोरिदम प्रेडिक्ट करेगा कि और बेटर कन्वर्जन कैसे हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें आपको क्लाइंट को बतानी है। अगर आप एड्स भी रन कर रहे हो, आप बताओ कि सात दिन का टाइम लेंगे हम, ठीक है। मैं किसी क्लाइंट के साथ काम करता हूँ ना यार, उसको मैं क्लियर बता देता हूँ कि सात दिन का हम टाइम लेंगे, ठीक है। अगर मैं एड सेटअप कर रहा हूँ तो डे वन मैं सेटअप करूँगा और सिक्स डेज तक मैं कोई चेंजेस नहीं करने वाला हूँ, ठीक है। अगर क्लाइंट कितना भी यार, उसको क्लियर बता दो, क्योंकि छः दिन अगर बार बार आप एड अकाउंट छेड़ रहे हो ना, एड कॉपी चेंज कर रहे हो, टारगेटिंग चेंज कर रहे हो, ये सब चेंज कर रहे हो, नहीं वर्क करता है, ठीक है। वो क्या होता है फिर शायद ही कोई ऐसा अकाउंट होता है ना जो वर्क कर जाता है। पहले लोग बहुत गलतियाँ कर देते हैं, हम लोग ना एक हफ्ते में दो तीन बार चेंज कर देते हैं, एड कॉपी बदल देते थे, कैंपेन पॉज कर देते थे, बजट बढ़ा देते थे, बिडिंग स्ट्रैटेजी चेंज कर देते थे। तो ये सब बहुत करके ना, बहुत ज़्यादा गलतियाँ करके ना एक्सपीरियंस हुआ। अभी पता चला, बहुत से लोगों को बात करके समझ में आया कि एक्चुअल में वर्क कैसे करती हैं चीज़ें। तो क्लाइंट को बता दो कि एक हफ्ते मैं एड अकाउंट सेट करूंगा, जब तक लर्निंग स्टेज में रहेगा मैं छः दिन कोई चेंजेस नहीं करने वाला हूँ, ठीक है। मैं नॉर्मल डेली का ऑप्टिमाइजेशन करूंगा, डेली ऑप्टिमाइजेशन, ताकि ऐसा भी ना लगे यार कि आप तो कुछ काम ही नहीं करो, क्लाइंट कहेगा तो सेट हो गया, ठीक है। तो ये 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 भी ऑब्जेक्शन है, मैं अभी आगे क्लियर करने वाला हूँ, ठीक है। कि क्लाइंट कई बार आपसे वन टाइम सेटअप करा के ना कहते हैं ठीक है बस अब मुझे सर्विस नहीं चाहिए, ठीक है। तो एक तो आप कहो कि भाई सात दिन का टाइम लगेगा, हम डेली का ऑप्टिमाइजेशन करके देंगे आपको, पर मैं कोई मेजर चेंजेस नहीं करने वाला हूँ। और जैसे हम मैं चला रहा हूँ अकाउंट को, मुझे पता है कि मैंने पास्ट में काम किया है, तो आपको अच्छा परफॉर्मेंस, अच्छा रिजल्ट डिलीवर करने के लिए टाइम लगेगा और इतने टाइम लगने वाला है।
ठीक है। खास करके और दूसरी चीज़ मैंने आपको तीसरी बताई दी है यार कि सबको ना सेल्स में ही सिर्फ है, तो इंडिया में समझा दो आपको सेल्स कैसे आने वाली है, ऐसे ऐसे फंडे पे सेल आएगी जो मैंने पहले आपको बताया है, ठीक है, लॉ ऑफ एवरेज वाला फंडा उनको समझा दो। अब यहाँ पे सेकंड ऑब्जेक्शन, ठीक है, ये बहुत से लोगों को आता होगा और ये जानते हो ये ऑब्जेक्शन यार सबसे ख़राब होता है। मतलब ये चीज़ जो है, ये जो ये साइड है, ये जो डार्क, इसको ना मैं डार्क ट्रूथ ही कहूँगा, क्योंकि ये ना हम लोगों के साथ बहुत होता है और अभी भी हो रहा है। ऐसी बात नहीं है कि यार अभी हम लोगों के पास टीम है, क्लाइंट्स है, तो ऐसा नहीं होता है, ऐसा अभी भी होता है, चैलेंजेस हैं, अभी भी हैं, बहुत सारे हैं। मैं बताऊँ कैसे चैलेंजेस हैं। सबसे बड़ा ऑब्जेक्शन ये रहता है कि जब इंडिया में ना काम करवाते हैं लोग, खास करके इंडिया के, इंडिया के बाहर भी, ठीक है, तो कई बार ऐसा होता है ना वो एक अमाउंट दे, देंगे आपको, खास करके इंडिया में वो आपको कम अमाउंट देंगे या फिर एक आपको सर्विस के लिए बोलेंगे। जैसे मान के चलिए उन्होंने कहा यार कि मेरा सोशल मीडिया मार्केटिंग कर दो, ठीक है, तो आपने कहा ठीक है मैं इसमें आपको दस हज़ार या बीस हज़ार में आपसे चार्ज कर रहा हूँ, मैं आपको टेन ग्राफिक्स दूंगा। वो स्टार्टिंग में ओके बोल देंगे, फिर क्या कहेंगे मुझको यार एक दो ग्राफिक और बढ़ा दो, उनको कुछ प्रिंट कराना है, पेपर में एड में देना है, वो भी आप उनके लिए प्लीज़ बना दो, ठीक है, वो वीडियो लेके आ जाएंगे, इसको एडिट कर दो, मतलब वो कम पैसा देंगे और आपसे ज़्यादा से ज़्यादा काम कराना चाहेंगे, ठीक है। एक वेबसाइट बनवा रहे हैं, आपकी बात हुई कि टेन पेजेस की वेबसाइट है, आप फिफ्टीन थाउजेंड चार्ज करोगे, फिर क्या हो गया यार एक दो पेज ही तो बढ़ाने और बढ़ाने, आप फिर कंटेंट भी आप अपने एंड से लिख दो। खास करके इंडिया में बहुत होता है यार, मैं बाहर के जितने भी क्लाइंट के साथ काम करता हूँ ना, वो लोग कंटेंट देते हैं प्रॉपर और हम लोग उसको यूज़ करते हैं। इंडिया में क्या सीन है, वो आपको कहेंगे कंटेंट लिख दो, आप वो आप ही को कहेंगे फ़ोटो फ़ोटो ढूंढ के यूज़ कर लो। सबसे बड़ी चीज़ इंडिया में ना, अगर आप किसी से क्लाइंट से फ़ोटो मांग रहे हो, व्हाट्सएप पे आपको दस बीस फ़ोटो भेज देगा, वो ये नहीं सोचेगा यार ये फ़ोटो यूज़ हो सकती हैं कि नहीं हो सकती हैं। वो क्या करेगा कि अगर आपको वेबसाइट डिज़ाइन करनी है, आपने कहा क्लाइंट से यार कंटेंट चाहिए मुझको, फ़ोटो दे दो, वो क्या करेगा व्हाट्सएप पे एक साथ पच्चीस तीस फ़ोटो उठा के फॉरवर्ड कर देगा कि भाई इसमें से ढूंढ लो और जो सही लगे ना यूज़ कर लो, ठीक है। उसमें से देखोगे ना एक फ़ोटो आपको ढंग की नहीं मिलेगी, कोई ब्लर है, कोई इधर है, कोई उधर है, कोई नॉर्मल कैमरे से ऐसे उठा के खींच के आपको भेज दिया उसने। तो इंडिया में सब चैलेंज आते हैं। तो ये एक ऐसी साइड है यार ना कि इसका रीज़न ये है कि इंडिया में पहली बात तो उसको पता नहीं इसको चाहिए क्या एक्चुअल में। दूसरी चीज़ यहाँ पे ना सर्विस इंडस्ट्री में ना उतनी वैल्यू नहीं है, ठीक है, मतलब वो उतनी वैल्यू नहीं करते। वो क्या है ना कि अब आपसे कम पैसा दे के ना ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें कराना चाहेंगे। दूसरी चीज़ उसमें भी वो सेटिस्फाइड नहीं होते हैं, ठीक है। ये आप अपने दिमाग से ना मिथ हटा दो कि हर क्लाइंट आपका सेटिस्फाइड होगा, नहीं होता है भाई। बहुत सारे, अगर आपके बीस क्लाइंट हैं तो बीस में दो तीन होंगे, चार होंगे जो सेटिस्फाइड होंगे, मतलब प्रॉपर आपसे बहुत खुश रहेंगे।
एक दो क्लाइंट होंगे जो आपसे ओके ओके रहेंगे और कुछ क्लाइंट ऐसे होंगे जो कभी सेटिस्फाइड रहेंगे, कभी कहेंगे यार बहुत ख़राब है, ये क्या चल रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, और कुछ होंगे उनको हमेशा दिक्कत होगी, ठीक है। तो ये भाई है, ठीक है, आप ये हटा दो ना कि आपका क्लाइंट हमेशा सेटिस्फाइड रहेगा और सारे के सारे रहेंगे। अगर ऐसा करने लगोगे कभी भी नहीं सेटिस्फाइड कर पाओगे। अगर आपके पास बीस क्लाइंट हैं, बीसों को बीसों को नहीं सेटिस्फाइड करोगे, पूरा दिन निकल जाएगा आपका और नई चीज़ों पे आप फोकस नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ यार यहाँ पे कि एक चीज़ को आप ये मान लो कि इंडिया में ना आप कितना भी कर दो, खास करके सर्विस इंडस्ट्री में कितना भी आप कर दो, कितने भी एड्स चला दो, कितना भी प्रॉपर उनका एड्स मैनेज कर दो, ठीक है, आप उनको दस ग्राफिक बोल के बारह डिलीवर कर दो, तेरह कर दो, बट जिस महीने आप नहीं करोगे उस महीने आपको ज़रूर बोलेंगे कि यार हम आपने मान के चलो किसी महीने आपने दस के बजाय सिर्फ आठ कर दिए, आपसे ज़रूर कहेंगे यार आपके दस में बात हुई थी, आपने दो कम दिए, तो मैं ऐसा करता हूँ दो के पैसे काट लेता हूँ। और कुछ क्लाइंट तो ऐसे हैं अगर आपने लीड बोल दिया कि सौ लीड आएंगी दिन की तो कम आती है तो उसमें भी कहते हैं पैसे काट लिए, ऐसा लगता है मतलब मेरे हाथ में है सब कुछ, <laughs> ठीक है। तो कई बार ऐसा होता है यार क्योंकि मार्केट फ्लैक्चुएट होती है, प्रोडक्ट होता है, ठीक है, और आ, क्या होता है इसका एक साइड ये भी समझो जो आप लोगों को समझना चाहिए, आप लोगों को ये समझना चाहिए कोई भी प्रोडक्ट हो, हम लोगों ने बहुत सी इंडस्ट्रीज़ में काम किया है और हर इंडस्ट्री में हर इंडस्ट्री में क्या होता है एक ऐसा टाइम आता है, ठीक है, आप इस चीज़ को ध्यान से सुन लो, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, मैंने बहुत लेट से सीखी ये चीज़, इसको नोट कर लो अच्छे से कहीं पे कि हर इंडस्ट्री में एक ऐसा टाइम आता है जब डिप आता है। आपके दस क्लाइंट हैं अलग अलग दस निश से, मैं सम, मैं एग्जांपल ले लेता हूँ, हर निश में हर इंडस्ट्री में एक ऐसा टाइम आएगा जब डिप आएगा, मतलब उस टाइम ना एड्स का पैसा कंज्यूम होगा, क्लिक्स आएंगी बट लीड्स नहीं आएंगी, सेल्स नहीं आएंगी। तो ये चीज़ सबके साथ होती है, हम लोग साथ भी होती है और हर साल एक दो बार होती होती है। ये ऐसा टाइम होता है कि आपको ना बस सर्वाइव करना आना चाहिए, मतलब आप किसी भी तरह से ना बस इतनी सेल ले आओगे यार एटलीस्ट सर्वाइव कर जाओ, ठीक है। तो ये जो डिप है ना हर इंडस्ट्री में आता है और ये आपके हाथ में नहीं, ये बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, ठीक है। मार्केट के फैक्टर्स होते हैं, मार्केट के सेंटिमेंट्स होते हैं, कई बार परचेजिंग उतनी नहीं होती है, परचेज पावर नहीं होती है, कई बार कस्टमर्स ही उस प्रोडक्ट को यार ऐड देख देख के परेशान हो जाते हैं, एक ही सेट ऑफ ऑडियंस, अगर आप बहुत छोटी ऑडियंस में टारगेट कर रहे हो, मान के चलो एक सिटी में कर रहे हो, लखनऊ में कर रहे हो, दिल्ली में कर रहे हो, ऐड चला चला के दो तीन साल से फिर ऑडियंस भी वहाँ की, कई बार ऐसा होता है, ठीक है। तो एक फैक्टर ये नहीं है, बहुत सारे हैं ऐसे, मैंने कुछ आपको बताए हैं, तो आप ये समझ लो, ठीक है। इंडिया में दूसरा ऑब्जेक्शन है कि किसी को भी कितना भी सर्विस में डिलीवर कर दो यार, बट वो पूरी तरह से सेटिस्फाइड नहीं हो सकता है और कम पैसे में ज़्यादा से ज़्यादा कराते हैं। मैं ऐसे दोस्तों को जानता हूँ जो प्रोडक्ट फ़ोटो शूट करते हैं, प्रोडक्ट फ़ोटो शूट भाई देख लोगे ना तो एक नंबर कमाल फ़ोटो शूट है, मतलब आपकी ना ऐसे आंखें फटी रह जाने वाली, इस इस लेवल का फोटो शूट करते हैं। बट जानते हो क्लाइंट उनसे चार फोटो शूट कराएगा, कहेगा कि आप इस प्रोडक्ट कर दो, इसका कर दो, और चार और लेके आ जाएगा कि अच्छा ऐसा करो, ऐसा करो, इन लोग इसका भी प्रोडक्ट शूट कर दो यार, दो ही तो बढ़ाने हैं। और दो घंटे का शूट ना तीन तीन घंटे, पाँच पाँच घंटे, छः छः घंटे चला जाता है। तो ऐसा होता है इंडिया में।
अब आ जाते हैं अपने लास्ट ऑब्जेक्शन पे, ठीक है। लास्ट ऑब्जेक्शन यार, ये बहुत सस्टेनेबल नहीं होते हैं। मतलब ठीक है, इंडिया में जो क्लाइंट हैं, ठीक है, या फिर कहीं की भी सर्विसेज सस्टेनेबल उतनी नहीं होती हैं। जैसे कि मेरे बहुत से जानने में लोग हैं जो फनल्स में काम करते हैं, उनके पास ना वन टाइम क्लाइंट आते हैं, ठीक है। अभी उसमें होता क्या है, वो लोग वन टाइम क्लाइंट्स उठा लिए, चार पांच लोगों के फनल बना दिए, अच्छे खासे उन्होंने पैसे कमा लिए, दो हज़ार तीन हज़ार डॉलर्स चार हज़ार डॉलर्स उन्होंने कमा लिए, बट कुछ मंथ तक ना उनका ऐसे रह जाता है कि यार एक भी क्लाइंट अगर नहीं आया तो फिर काम नहीं चलता है। तो इस बिज़नेस में जो लास्ट में प्रॉब्लम आती है वो आती है सस्टेनेबिलिटी की, कि अगर आप वन टाइम काम उठा रहे हो, खास करके मेरे जानने में ना बहुत से वेबसाइट डिज़ाइनर्स हैं, शॉपिफाई स्टोर के डिज़ाइनर्स हैं, ठीक है, वर्डप्रेस के वेबसाइट डिज़ाइनर्स हैं, जिनको एक साथ पाँच छः वेबसाइट मिली, एक महीना अच्छा खासा पैसा कमाया, दो तीन महीने कमाया, फिर उसके बाद शांत हो गए। तो ऐसा बहुत चलता है, फिर दो तीन महीने फिर क्लाइंट आए, मतलब सस्टेनेबल नहीं रहता, यूँ यूँ चलता है ऐसे, ठीक है, बहुत ज़्यादा डिप भी चला जाता है कई बार। दूसरी चीज़ कि जो रिकरिंग क्लाइंट्स के साथ काम करते हैं, तो इंडिया में अगर आप क्लाइंट्स को सस्टेन नहीं कर पाओगे, मतलब अगर आप उनको रोक नहीं सकते हो, तो वो क्या होता है कि वो आते हैं चले जाते हैं। मान के चलो आपका चार क्लाइंट है, अगले महीने दो ने छोड़ा बट एक नया आ गया, फिर एक ने छोड़ा फिर दो नए आ गए, तो ओवरऑल आपके चार क्लाइंट तीन चार क्लाइंट ही रहने वाले हैं, बट वो एक आते जाते रहते हैं। तो ये बहुत ऐसा नहीं है कि सस्टेन आपका है और थोड़ा बहुत डिप जाता है, ठीक है। अब इस ये चीज़, ये रियलिटी है जो मैंने आपको बताई, बट इसका भी सॉल्यूशन है, मैं आपको बताता हूँ। सॉल्यूशन जो हम लोगों ने फिगर आउट किया है, इसका सॉल्यूशन निकाल लिया है हमने और हमारा सस्टेन्ड है अभी बिजनेस, ठीक है। मैं बताता हूँ कैसे। हम लोगों ने जो किया, हमारा स्टार्टिंग से ध्यान था यार रिटेनर क्लाइंट्स पे ध्यान देंगे, ठीक है। वन टाइम वाले अगर आ जाते तो हमारे लिए बोनस है। मैंने अपने लिए जो मेरी क्लाइंट की शीट है, मैं शायद अगली वीडियोस में शेयर करूँगा, मेरे क्लाइंट की शीट में मैंने एग्जैक्ट लिख रखा है कि जो मेरे सस्टे मेरे क्लाइंट्स हैं मंथली, ठीक है, और जो वन टाइम क्लाइंट्स हैं जैसे वेबसाइट के लिए, फनल्स के लिए, ठीक है, वो वन टाइम फनल डिज़ाइन का आ गया, वेबसाइट डिज़ाइन का आ गया, ई कॉमर्स स्टोर डिज़ाइन आ गया, तो उसको ना मैं बोनस मान के चलता हूँ, ठीक है, कि अगर मान के चलो इस मंथ मुझे चार वेबसाइट क्लाइंट्स मिल गए बीस बीस हज़ार के, ठीक है, तो वो मेरे लिए ना बोनस है। और मेरा ध्यान किस पे, रिटेनर क्लाइंट्स पे। और रिटेनर क्लाइंट्स पे देखो अभी क्या है ना, लोग सिर्फ बोलेंगे आपसे कि सिर्फ हाई टिकट के साथ काम करो, लो टिकट के साथ नहीं, ये वो। मेरा मानना है भाई आप सबके साथ काम करो, ठीक है। वही कहते हैं ना, do not keep all your eggs in one basket. मतलब कि मैंने जो यहाँ पे ये रूल अप्लाई किया है एक सिंपल सा, कि ऐसा नहीं सिर्फ मैं बीस हज़ार एक लाख रुपये वाले साथ ही काम करूँगा, ठीक है। अगर मैं एक लाख रुपये वाले साथ सिर्फ दो क्लाइंट के साथ काम कर रहा हूँ, अगर मान के चलो किसी मैंने एक चला गया तो मेरे पास एक लाख का लॉस हो गया। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, मेरे पास पाँच हज़ार के भी क्लाइंट्स हैं, बट वो बहुत ही बेसिक सर्विसेज हैं, बहुत ही छोटी, मान के चलूँगा सिर्फ एक फेसबुक पेज ही मैनेज करना है, ऐसा भी है, ठीक है, इंडिया में है बहुत सारा है, ठीक है। जो बहुत बड़े बड़े बिजनेसेस हैं वो फेसबुक पेज भी नहीं मैनेज करते हैं, वो चाहते हैं कोई ना कोई एजेंसी कर ले, उनका पेज एक्टिव दिखे। मेरे पास आठ हज़ार दस हज़ार के भी क्लाइंट्स हैं, पंद्रह हज़ार के भी हैं, बीस हज़ार के भी हैं, twenty thousand, twenty five thousand, max to max मेरे पास fifty, sixty thousand, seventy thousand के भी रिटेनर क्लाइंट्स हैं। अभी इसमें समझो फंडा काम कैसे कर रहा है मेरा, ठीक है। मान के चलो मेरे पास पाँच पाँच दस हज़ार के, दस हज़ार के दस क्लाइंट है, ऐसे एग्जांपल ले लेते हैं, दस हज़ार के मेरे पास दस क्लाइंट है, ठीक। मुझको पता है कि ऐसा नहीं होगा कि नेक्स्ट मंथ दसों क्लाइंट छोड़ के चले जाएंगे, अरे मैक्सिमम कितने जाएंगे, एक दो तीन, मैं कहता हूँ तीन क्लाइंट्स भी जाते हैं तो भी मेरे आ, कितना लॉस हो जाएगा, थर्टी थाउजेंड का, कितना बचा सत्तर हज़ार, सत्तर हज़ार रुपये एक बिगिनर के लिए ठीक अमाउंट है। जो मैंने स्टार्टिंग में स्ट्रेटजी अपनाई थी मेरी यही थी, तो सत्तर हज़ार रुपये एक महीने के लिए ठीक है। नेक्स्ट मंथ मैं और एफर्ट डालूंगा यार, एटलीस्ट एक दो क्लाइंट्स और ले आऊँगा, तो मैं थोड़ा सा अस्सी हज़ार नब्बे हज़ार सस्टेन कर दे जाऊँगा। इससे क्या होगा कि मेरा बिजनेस ना थोड़ा सस्टेनेबल रहेगा। ऐसा नहीं होगा कि मेरे पास एक ही क्लाइंट था लाख रुपए का, अगले महीने चला गया, मैं जीरो लॉस में ख़त्म बैठा। तो उसमें क्या होगा कि मेरे पास और भी क्लाइंट का फ्लो बना रहेगा और अगर कोई क्लाइंट चला भी जाता है तो मुझे उतना लॉस नहीं होगा, थोड़ा बहुत लॉस होगा। तो इसी तरह से करके इस टाइम हम लोगों ने अच्छे खासी रेंज में क्लाइंट बना के रखे हैं। अगर एक दो जाते भी हैं तो हमें उतना लॉस नहीं होता, क्योंकि मैं पहले ही मान के चलता हूँ कि हर मंथ मेरा ट्वेंटी परसेंट का लॉस होगा, ठीक है। मैं सोच के चलता हूँ कि मेरे पास ट्वेंटी परसेंट मतलब दो क्लाइंट एटलीस्ट मेरे हर मंथ जाएंगे, ठीक है। तो इनफ्लो मेरा पहले से रहता है, मुझे पता है कि हर महीने अगर दो जाएंगे तो मुझे चार लाने, तो हर महीने मेरा फोकस रहता है कि चार क्लाइंट्स रिटेनर्स हम लेके आए इस इस अमाउंट के, और अगर वो नहीं जाते तो बोनस मेरा एड ऑन होता जाता है। और ठीक है, और अभी मतलब यार कहोगे कि काम इतना अच्छा है, टीम इतनी अच्छी है कि अभी हमारे पास कोई भी क्लाइंट नहीं जा रहे हैं छोड़ के। तो रिटेनर क्लाइंट्स हम लोग उनके लिए अलग से बहुत सारे ऐसी चीज़ें बना रखे हैं, जैसे weekly report, monthly report share करना। एक हमारे पास प्रोजेक्ट मैनेजर हैं जिनको हमने असाइन कर कर रखा है कि वो कॉल्स पे बात करें, सारी चीज़ों को अपडेट करें, और काफ़ी अच्छा मतलब एजेंसी और एक क्लाइंट के साथ रिलेशनशिप बिल्ड करके रखा है। पर्सनली मेरी भी क्लाइंट से बहुत बातें होती हैं, अभी तो वो थोड़ी कम हो गई, बट बातें करना, जूम मीटिंग्स मंथ में एक दो बार होती होती हैं। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने करके रखा है कि यार क्लाइंट से रिटेन रहें, रिटेन रहना बहुत ज़रूरी है भाई, तभी आप सस्टेनेबल पैसा कमाओगे, ठीक है। नहीं तो बहुत से लोग मैंने देखे हैं कि वो आते हैं मार्केट में, वो फिर एकदम से ना गायब हो जाते हैं। तो ये सारी कुछ चीज़ें थी जो मैंने आपके साथ शेयर करी। वीडियो थोड़ी बड़ी है, बट ये वीडियोस उन्हीं के लिए ना जो सच में सीखना चाहते हैं, जो जानना चाहते हैं, जो यहाँ पे प्रॉब्लम्स का ना सच में एक्सेप्ट कर रहे हैं कि ये प्रॉब्लम है और उसका सोल्यूशन भी चाहते हैं। तो मैं अपने एक्सपीरियंस के थ्रू आपको बता सकता हूँ, मैं शेयर कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये वीडियो थोड़ी सी बड़ी है, थोड़ी सी लंबी है, बट अगर ये कोई वीडियो देख रहा है, आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए कि मुझे मुझे लगता नहीं शायद इतनी लंबी वीडियो लास्ट तक लोग देखते हैं, बट अगर कोई भी देखता है, उसकी एक बंदे की भी हेल्प हो रही है, तो वो मेरे लिए बहुत अच्छी बात है। मैं अपने एक्सपीरियंस के साथ किसी को शेयर कर सकता हूँ। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको कुछ भी वीडियो में पसंद आया है या फिर कुछ भी मैंने गलत बोला है, कुछ भी आपको नहीं अच्छा लगा है, प्लीज़ उसी लिए सॉरी, और प्लीज़ मुझे कमेंट में उस चीज़ को ज़रूर बताएं। Thank you so much.